Electric fence क्या चीज़ है आप इसको क्यों लगवाएं लगवाने से पहले being a client आपको क्या क्या information होनी चाहिए Electric fence लगाने का फाइदा क्या है इसको touch करेगा तो यह उसको 8000 watt का current का जटका मारता है बिल्ट इन बैटरी फीचर कहते हैं मरता नहीं है नहीं चिपकता है इसके साथ लेकिन बंदा एकदम से pushback हो जाता है एकने में खुबसूरत और elegant लगती है और हमारे इस किसम की warning plates लगी होती नेटकेम सुलूशन इनकी authorized dealer है असलामलकूम वीवर्स माइनेम इस सजीद आफ़ताब बुखारी मैं डिरेक्टर सेल्टें मार्केटिंग हो एट नेटकेम सुलूशन्स आज की जो हमारी वीडियो है बिसिकली हम आपको इसमें बताएंगे कि electric fence क्या चीज़ है आप इसको क्यों लगवाएं इसको security के हैं और लगवाने से पहले being a client आपको क्या क्या information होनी चाहिए electric fence लगवाने से पहले सबसे पहले आप लोगों ने देखा होगी कि अगर आप अपने घर को या office की building को या किसी factory को अगर आप secure करना जाते हैं तो normally लोगों ने boundary wall के ओपर as per traditions of Pakistan reserve wire कहते हैं वो लगाई होती है आजकल इसकी technology upgrade होगी है और boundary wall की security के लिए कि जो निया system launch हुआ हम इसको electric fence कहते हैं इसकी जुरूरत आप लोगों को इसवर से पढ़ती है अगर आप लोग existing boundary wall की security system को देखें तो उसके cross करना बहुत आसान होता है आप उसके पर कोई भी लेकडी का piece रख सकते हैं इसको प्लास से काटके आप लोगों की building के अंदर इंटर हो सकता है लेकिन electric fence एक totally different mechanism के उपर काम करती है इसमें जो equipments यूज होते हैं और कैसे यूज होते हैं आपको इसके बारे में बताएंगे देखें सबसे पहले हमारा stainless steel के हमारे poles यूज होते हैं electric fence के लिए जिसमें हम आपनों की boundary wall के उपर यह हमारा 40 inch का pole होता है जिसमें approximately 6-7 inch मतलब इस height तक का pole आपनों की दिवार के अंदर हम लोग लगा देते हैं screws के साथ यह हम उसको दिवार के अंदर properly drill करके fix कर देते हैं इसमें हमारी 8 wires जा रही होती है as you can see यह हमारा दूसरा pole है जिसमें हमारी 8 wires जा रही होती है एक, दो, तिन, चार, पांच, छे, साथ, आठ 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 आपकी current की wires चल रही होती है आपनों की boundary wall के चारों तरफ पहला benefit इसका यह होता है कि अगर कोई भी इंसान आपकी fence को touch करेगा किसी भी जगह से उसको यह आठ रार watt मतलब 8 kilowatt का current का जटका मारता है जो एक अच्छा खासा shock, electric shock होता है बट यह non-nithal होता है और DC current होता है तो यह उसको अपने साथ चिपकाता नहीं है और नाई मारता है लेकिन pushback कर देता है और आदा घंटा हरारा से उसको feed होती रहती है और थोड़ा सा pain feed होता रहता है अगर boundary wall के चारह तरफ से किसी भी जगह से इसकी कोई भी wire को काटता है तो काटने के फोरण बात यह तारों में current भी इसका चलता रहता है और यह alarm बजाना शुरू करतेगा तो हमारे पास safety के इसकी दो basic features आजाते हैं अगर कोई इसको touch करेगा उसको यह 8000 वाट का current का जटका मारता है प्लस यह alarm बजाना शुरू कर देगा इसी तरह अगर कहीं से भी कोई इसकी wire काटेगा तब यह wires में current भी चलाता रहेगा और यह alarm बजाना शुरू कर देगा और तक आप आके उसको खुद off नहीं करते हैं अलाम इसको off नहीं होता जो कि अच्छी खासी sound पैदा करता है तो इन दो instance में अगर कोई भी ऐसा incident हो जाए जिसमें अगर आपकी wire को किसी ने touch किया है या आपकी wire किसी ने काटा है तो एक यह alarm बजाना शुरू कर देगा जो कि आ इसके नदर एक और safety feature यह होता है कि इसके नदर built-in battery आती है normally जब हम पहले फैंस लगाते थे उसमें features available नहीं थे अगर खुदाना खास्ता कोई आप लोंके मेड्स या मुलाजमिन वारा उसमें मुलवस हैं तो वो घर से इसकी power off कर देते थे अब हमने इसके नदर एक built-in battery क feature launch कर दिया है कि अगर आप में fans on की और कोई इसकी power को card भी दे even GPS की power disconnect कर दे solar की और बाहर वापड़ा की power disconnect कर दे still इसके नदर एक personal built-in battery होती है जो तकरीबन 4 घंटे तक का आप लोंको battery backup provide करेगी जिसमें वो current भी same voltage का मारता है अलार्म भी बजाता है कि एक और हमारा इसके सबसे बड़ा जो electric fans का फाइदा यह है कि यह देखने में बहुत खुबसूरत और reliable लगती है तो हमने comparison किया एक normal जो रिजर वायर्स गार्ण पर यूज़ होती है उनके security features कुछ नहीं है प्लस वो देखने में भी बुरी लगती है electric fans जिसमें आप लोग देख सकते हैं कि देखने में काफी खुबसूरत लगती है और true purpose serve करती है आपकी residential और commercial property की security के लिए electric fans लगवाने से पहले चंद चीज़ें जो आप लोग को बिंगा क्लाइंट पता होनी चाहिए उसमें सबसे important यह है कि यह बहुत sensitive matter है electric fans कोई normal security camera गेट की installation वाला या रेजर वाल वाला प्रोसेस नहीं है बड़ा sensitive matter है तो आप जब भी fans लगवाएं make sure करें कि आप किसी authorized dealer से या proper किसी बड़े brand से लगवाएं V-Bing NetCam Solutions हम authorized dealer हैं पाकिस्तान में Nemtek के जो कि South African brand है और पूरी दिने में सबसे अच्छी security electric fans वाले बनाते हैं तो हम इनके पाकिसान में authorized dealer हैं हमारे पास complete installation team available है आप हम इसे contract कर सकते हैं हम आप लोग और एक्रिक fans की installation की complete service दे सकते हैं and after sales service as well दूसरा benefit यह होता है जब आप किसी authorized dealer से लगवाते हैं so they will give you after sales service as well fence में अगर आप किसी local electrician यह local किसी कपनी से लगवाते हैं yes fence तो लग जाएगी but the quality of equipment might not be same as authorized dealers are offering to you इसकी वेज़र से अब let's suppose हम इसकी example लेते हैं यह देखिए यह हमारा pole है और यह हमारा Jurassic लगाओ है wires ने इस Jurassic को cross करना है लेकिन इस अच्छी quality को होता है कि यहां से current जा रहा है 5000 वाट का तो आपकी पॉल में current को transfer नहीं करते और पॉल में जब current transfer नहीं करते तो आपकी boundary wall या आपके प्रेंसिस के नदर transfer नहीं होता but sometime हमारे पास ऐसे बहुत सारे cases आए हैं जिसमें लोग initially might be कुछ चंद पैसे बचाने के लिए एक local किसी से installation करवा लेते हैं लेकिन उसकी वज़स से उननों की boundary walls में या उनकी gates पे current transfer हो जाता है जो कि अगर बच्चे वारों को लगे तो वो थोबसार dangerous होता है तो आप इस वज़स से जब भी लगवा है quality equipment शूज करें नमबर टू थिंग पाकिस्तान में दो किसम की fencing लगती है चानिज है वो भी अची है एक Mtech है South Africa is the best one in the world आप दोनों के लगवा सकते हैं you can contact us for them तीसरी चीज़ जो equipment इसके साथ यूज होता है आपको बतातों देखिए आपकी boundary wall पे हमारी current की wires लगी है और उन wires के पर हमारी इस किसम की warning plates लगी होती है जिसके बावजूद अगर आपकी कोई fence को टेच करता है या कारता है so he should be punished accordingly उसके लिए electric fence is the best choice मैं आपको बाकी दिखाना चाहूँगा जिससरा एक computer का जो main system है वो CPU होता है इस electric fence system को जो main computer समझने उसको energizer कहते हैं जो के name tech का हमारे पास available है मैं आपको थोड़ा सा खोल की भी दिखा देता हूँ यह हमारा energizer है जो के सारा control voltage को चलाता है and the best part I just wanted to make sure कि आपनों को पता हो कि यह को बिद्ली की consumption इसकी जादा नहीं टोटल चालिस से 50 वाट के उपर चलता है समझें कि आपका मुबाइल का charger जिस तरह चल रहा हो तो टोटल उतनी सी वाल्टिज लेता है दूसरी चीज़ जो सबसे इंपोर्टन है हमारे सद्वा हमारा यह सांडर होता है जो आपके साथ लग जाता है और यह अलार्म जनरेट करता है तो इतना अलाम होता है कि आपके नीरे साथ अलिज दो घरें उन दक अवास पहुंच जाए अ तीसरी जो सब शेची चीज है वह हमारा यह डीपी बॉक्स होता है और नॉमली लोग एनेजाजर को दा बेस्ट पेस्ट इंस्टॉल एनेजाजर इस ओन दे बॉन ग्रीव वाल तो जो आपके पोर्च का जो शेडिड एरिया होता है वहां पे हम यह डीपी बॉक्स लगाते हैं देखिए इट कम्स वीड़ की इसको इसके हम अपना एन हमारे खुछ क्लाइंन सेंजो के फैंस को खाली दिन के टाइं और रात में अन रखते हैं कुछ क्लाइंस हैं जोके इसको दोच कि गहने तो आप धिब्स गंटे उन रखते हैं तो आप में डिपन्ट करता हैं आप जिस तरह भी चाहें आप आप तरहाइण को रेग्लर ली के shaded area में जहां पर हम अपने बॉक्स इंस्टॉल कर सके वहां में आपने 220 का connection देना होता है इसके लावा बाकी सारे installation हमारी टीम आपको provide करेगी at the end of the video I just wanted to tell you कि जब भी आफ फैंस लगवाएं आप make sure करें कि आफ fully trained है इसको on करने के लिए इसको off करने के लिए और अगें इसरा में आपको बार-बार बताया है कि फिर्स लगाते हुए आपने कपने की वर्थ देखनी है कि आप किस कपनी से लगवाने है अलहमदुलिल्ला नेटकेंट सुलूचेंस 2011 से मार्कित में काम कर रही है और हमारे installation quality is very high we have a limited set of standards which needs to be followed हम उस पर compromise नहीं करते हैं अगर आप हमारे clients का testimonial या हमारे existing projects को देखना चाहते हैं तो आप हमारे YouTube चैनल पर जाके हमारी electric fencing की playlist को देख सकते हैं इसमें आपको हमारे सारे projects नतर आ जाएंगे अगर आप किसी भी किसम की आपके bind में कोई क्यूरी है तो हमें comment section में लाजमीं बताईएगा या by end of the video आपके पास हमारे contact numbers आएंगे आप उस पर call करके हमसे further information भी ले सकते हैं Thank you for watching, stay tuned for more updates. कर दो कर दो